तो कैसे हो दोस्तों आसा करता हूँ कि आप लोग काफी अच्छे होगे दोस्तों आज का इस वीडियो बहुत ही ध्यान से देखना क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बतलाने वाला हूँ कि क्या एक छोटी सी गलती है छोटी सी भूल है जिसके बज़त से आपका करता है यह लोई step में और उपर से son होता है इस step का हो या फिर step का हो वो मैंनक करता है पर दे हुँ या फिर सब ढमें 3-4 दिन हो और ऐसा करने के बाद आपका डॉवग पूरी तरीगे से fit है लेकिन फिर भी मोस्ली मॉरनिंग के टायम में आपका डॉग step का वो करता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा कि यह होता क्यूं है और इसका सॉल्यूशन क्या है तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं पॉम्ट आय अनुराग यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है अनुराग आरेन दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरीके के रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिलेगा ताकि आपको ऐसे ही बहुत सारे वीडियो मिलती रहे चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको इस वोमेटिंग के बार में थोरा सा आइडिया दे देना चाहता हूं दोस्तों इस टैप का वमेटिंग जब आप देखोगे तो नीचे में आपको पीला पीला टाइप में लिक्विड दिखाए परेगा और उपर से फोम टाइप में आपको दिखाए परेगा जैसा कि आपको इस पिक्चर में दिखाए पर रहा है और इस टैप का वमेटिंग यदि आपके डॉग में बहुत दिन से हो रहा है और इस टैप का वमेटिंग आपके डॉग में बहुत दिन से हो रहा है हो सकता है कि वो बीच में बंद भी हो गया हो एक मन्त दो मन्त बहुत दिन से हो रहा है लेकिन आपका situation के लिए मैं आपको बतलाने वाला हूं लेकिन दोस्तों आपके डॉग में इस टाइप का vomiting just start हुआ है कल से या फिर आज से या फिर तिन चार दिन से और आपका डॉग दिन भर यही करते रहता है तो आपके डॉग में थोरा सा serious problem है बेटर होगा कि आप लोग अपने डॉग्टर से बात कर लिजिए चलिए दोस्तों मैं आपको बतलाने वाला हूं इस टाइप का जो vomiting होता है वो mostly दो कारण से होता है सबसे पहला कारण होता है इसको बोलते हैं इस बाइल डॉट इरिटेशन और बहुत सारे डॉट में यही होता है दोस्तों होताकिया है कि डॉट के बॉडी के अंदर लिवर है आप लोग को बहुत अच्छे तरीके से पता है हम लोग के अंदर भी लिवर होता है दोस्तो लिवर एक जूस सिक्रेट करता है जिसको बायल डक्ट बोलते हैं ये बायल डक्ट लिवर से निकल करके small intestine में store होता है बायल डक्ट का काम होता है कि fat को और food को अच्छे तरीके से digest करे लेकिन जब ये बायल डक्ट बहुत ज़्यादा मातरा में store हो जाता है और कोई भी food नहीं मिलता है तो इसके बज़े से dog में irritation होता है और dog vomit कर देते हैं इस तरीके का दोस्तो ऐसे situation को आप लोग handle कैसे कर सकते हो आप लोग अपने dog को early in the morning कुछ खाने के लिए दे दीजे ताकि उसके stomach में कुछ खाना रहेगा तो वो bile duct से irritate नहीं होगा और वो vomiting भी नहीं करेगा और ये चीज बहुत साइ लोगों को नहीं पता है अपने dog को कोई साभी medicine दे देते हैं कोई साभी injection दे देते हैं जिस medicine या injection का कोई भी खवर नहीं कोई भी फाइदा नहीं लेकिन फिर भी वो अपने dog को देते रहते हैं तो दोस्तो आप लोग इस चीज को follow किजिए ज़्यादा chances है कि आपका dog सही हो जाएगा अगर नहीं होता है तो आप लोग अपने doctor से जितना जल्दी हो सेके उतना जल्दी consult कर लिजे चली दोस्तो मैं आपको अब दूसरा कारण बतलाने वाला हूँ दोस्तो दूसरे कारण में क्या होता है कि बहुत सारे dog या फिर बहुत सारे puppy क्या करते है कि वो गंदी चीजों को खाते हैं बहुत ही ज़्यादा घास चबाते हैं जिसके बज़से कभी-कभी dogs में chronic distress हो जाता है जिसके बज़से dog इस तरीके का vomiting करता है ऐसे situation में सबसे पहले तो आपको अपने dog को गंदी चीजे खाने से रोकना होगा चाहे वो मिटी खाता हो, गोवर खाता हो या फिर वो घास चबाता हो ऐसे चीजे करने से आप उसे रोकिये और उसके बाद एक medicine का dose चलता है कम से कम 8 दिन तक वो आपको follow करना होगा और वो medicine जानने के लिए आप लोग अपने डॉक्टर से बात कर लीजे या फिर अपने टीम में भी डॉक्टर मिसरा है वो आपको help कर देंगे क्योंकि आपको पता है कि online में medicine recommend करना गलत है तो इसलिए या तो आप लोग अपने डॉक्टर से बात कर लीजे या फिर हमारे टीम में भी डॉक्टर मिसरा है आप लोग membership plan ले सकते हो आसा करता हूँ कि आप लोग के लिए काफी ज़्यादा helpful आओगा तो आप लोग नीचे comment करिए कि आपका डॉक कैसा vomiting करता है और कभ से vomiting करता है ताकि मैं उस तरीके का वीडियो नेक्स्ट बार ला पाऊं और दोस्तों यदि आपको डॉक्स इलेटेट बहुत सारी information चाहिए तो हमारे एक application है जिसका नाम है dog and honor आप लोग उसको install कर लिजिए जिसमें आपको बहुत सारी जानकारिया मिलने वाली है जिसमें ऐसी ऐसी बहुत सारी information दी गई है और बहुत ही जादा information जल्दी जल्दी अपडेट होने वाला है दोस्तों इस app का link आपको description में मिल जाएगा या फिर आप लोग play store पे dog and honor सर्च कर सकते हो दोस्तों हम लोग मिलते रेंगे बहुत सारी वीडियो में तब तक लोग ठेट के और बाई बाई जाएजी जाएजी